Hello dosto, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने youtube channel के about section में instagram का link किस तरीके से ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए मैंने सबसे पहले यहां पर youtube ओपन कर लिया है। अब मैं आपको यहां पर एक चैनल सर्च करके बताता हूं, एमडी ऑनलाइन अर्निंग। दोस्तों ये मेरा एक दूसरा चैनल है एमडी ऑनलाइन अर्निंग के नाम से, और इसके मैं आपको सबसे पहले about section में लेके चलता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा कि यहाँ पर Facebook का लिंक मैंने डाल रखा है और यहाँ पर ट्विटर का भी लिंक मैंने डाल रखा है, लेकिन यहाँ अभी तक यहाँ पर instagram का लिंक मैंने नहीं डाला है। और दोस्तों उसी instagram के लिंक को मैं यहाँ पर ऐड करके आपको विद प्रूफ, प्रूफ के साथ में दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको चलना है instagram पर, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर instagram पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से हम सबसे पहले लिंक कॉपी करेंगे। तो नीचे की तरफ यहाँ पर आपको अपने चैनल का लोगो दिखाई दे रहा होगा नीचे की तरफ, इस पर आपको क्लिक करके अपने चैनल की जो प्रोफाइल है instagram की प्रोफाइल, उस पर पहुंच जाना है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिट प्रोफाइल, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर मेन दो ऑप्शन दिखाई देंगे ऊपर की तरफ, पहला है नेम और दूसरा है दोस्तों यूज़र नेम। तो दोस्तों आपको यहाँ से इसका यूज़र नेम कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसका यूज़र नेम कॉपी कर लेना है, ये मैंने कॉपी कर लिया, ठीक है। इसके बाद इसको भी यहाँ से मिनिमाइज़ कर देंगे। अब आपको चलना है अपने गूगल क्रोम पर, ठीक है। दोस्तों मैंने गूगल क्रोम ओपन कर लिया है। यहाँ सर्च बार में मैं सर्च करूँगा studio dot youtube dot com. तो देखिए studio dot youtube dot com यहाँ मैंने सर्च कर दिया है और मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी यूट्यूब स्टूडियो जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो, हो गया है दोस्तों। और यहाँ पर मैंने उसी चैनल को लॉगिन कर रखा है जिस पर मैं instagram का लिंक ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर चैनल डैशबोर्ड खुला है, आप देख सकते हैं यहाँ से अभी जो है चैनल का डैशबोर्ड खुला हुआ है, देखिए चैनल डैशबोर्ड, ठीक है। लेकिन अभी ये वाला जो आइकन है इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। और ये इस आइकन पर क्लिक करने के बाद आप पहुंच जाएंगे चैनल कस्टमाइजेशन पर, यानी आपको चैनल कस्टमाइजेशन पर पहुंचना है ये वाले आइकन पर क्लिक करके, ठीक है। तो चैनल कस्टमाइजेशन में आ गया हूँ। आप यहाँ पर दोस्तों तीन ऑप्शन देखेंगे, एक है लेआउट, दूसरा है ब्रांडिंग और तीसरा है बेसिक इन्फो, ठीक है। तो आपको बेसिक इन्फो वाला जो दोस्तों सेक्शन है इसमें आपको चले जाना है, ठीक है। तो दोस्तों आप जैसे ही बेसिक इन्फो वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप थोड़ा सा ऊपर की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे इसे, तो आप यहाँ पर देखेंगे एक लिंक का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, लिंक्स, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख से हैं, देख सकते हैं मैंने यहाँ पर Facebook का लिंक डाल दिया है, ट्विटर का लिंक डाल दिया है, जैसा कि मैंने अभी आपको YouTube पर जाके दिखाया था। लेकिन अभी हमको यहाँ पर instagram का लिंक डालना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा प्लस ऐड लिंक, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने प्लस ऐड लिंक पर क्लिक कर दिया है। अभी ये पूछ रहा है लिंक टाइटल रिक्वायर्ड, यानी किस चीज़ का आप लिंक डालना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ दोस्तों instagram का लिंक, तो मैं यहाँ पर instagram टाइप कर देता हूँ, ठीक है।
दोस्तों मैंने Instagram यहाँ पर टाइप कर दिया है। अभी इसके जस्ट सामने आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है यूआरएल रिक्वायर्ड, ठीक है, यहाँ पर लिखा है यूआरएल रिक्वायर्ड, यानी इसका यूआरएल आप यहाँ पर डालिए। तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले इस, इस पर आपको क्लिक करने कर देना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एच टी टी पी एस, ठीक है, H T T P S double dot, ये वाली जो जो डॉट है ये लगानी है आपको और डबल स्लैश लगाना है, ठीक है। फिर आपको लिखना है यहाँ पर W W W dot Instagram dot com, ठीक है, Instagram डॉट कॉम। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक स्लैश और लगाना है, एक स्लैश और लगाना है। ये लगाने के बाद में जो अभी आपने यूज़र नेम कॉपी किया है अपने Instagram से, उस यूज़र नेम को यहाँ पर पेस्ट कर देना, ठीक है। तो दोस्तों मैं उस यूज़र नेम को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और ये आपकी पूरी लिंक बन चुकी है, ठीक है, ये लिंक आपकी पूरी बन चुकी है। अभी आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर एक सेव का ऑप्शन यानी पब्लिश का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा आपको। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ कॉर्नर में पब्लिश का ऑप्शन, ठीक है। इस पब्लिश वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस लिंक को सेव कर देंगे। ये लिंक आपके YouTube channel पर दोस्तों लग चुकी है, ठीक है। और प्रूफ के लिए मैं फिर आपको दोबारा से अपने YouTube channel पर लेके चलता हूँ, उसको मैं रिफ्रेश करके दिखाऊंगा तो आप देखेंगे। देखिए अभी तक यहाँ पर जो लिंक है वो शो नहीं हो रही क्योंकि मैंने अभी इसको रिफ्रेश नहीं किया है। दोस्तों मैं इसको रिफ्रेश जैसे ही करूँगा, यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा बैक कर देता हूँ, ठीक है। मैं इसको दोबारा सर्च करता हूँ एम डी ऑनलाइन अर्निंग, तो आप देख सकते हैं इस चैनल पर मैं जैसे ही जाऊँगा और इसके मैं about section में जाऊँगा तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो Instagram की लिंक है वो लग चुकी है दोस्तों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो दोस्तों? ये वीडियो चली तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।